OnePlus 9 series का यूजर्स को बेसब्री से इंतजार है। अगले साल लॉन्च होने वाली यह सीरीज पिछले कुछ महीनों से काफी चर्चा में है। OnePlus की इस अपकमिंग सीरीज को लेकर जो लेटेस्ट खबर आई है, उसके मुताबिक कंपनी OnePlus 9 सीरीज यानी OnePlus 9 और OnePlus 9 Pro के साथ OnePlus 9 Lite को भी लॉन्च करेगी। उम्मीद की जा रही है कि कंपनी इस सीरीज को साल 2020 की पहली तिमाही के खत्म होने से पहले लॉन्च कर देगी। एक रिपोर्ट के मुताबिक OnePlus 9 और OnePlus 9 Pro में कंपनी लेटेस्ट 5 नैनोमीटर चिपसेट वाला Snapdragon 888 प्रोसेसर देने वाली है, लेकिन OnePlus 9 Lite में कंपनी Snapdragon 865 प्रोसेसर ऑफर करेगी। OnePlus 9 Lite में इस प्रोसेसर को देकर कंपनी फ़ोन की कीमत को कम रखना चाहती है। अभी की बात करें तो OnePlus 8T की शुरुआती कीमत तैंतालीस हज़ार रुपये और OnePlus 8 की कीमत चालीस हज़ार रुपये है। वहीं OnePlus 7T अभी अड़तीस हज़ार रुपये में उपलब्ध है। फीचर्स के मामले में OnePlus 9 Lite में OnePlus 8T वाले कई फीचर मिल सकते हैं। इसमें Snapdragon 865 प्रोसेसर के साथ 90 हर्ट्ज या 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल सकता है। फ़ोन OnePlus 8T वाले Camera Specifications के साथ आने की उम्मीद है। अफवाहों की माने तो OnePlus 9 Lite में पैंसठ वॉट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल सकता है। OnePlus 9 Lite के फीचर्स के बारे में फिलहाल कंपनी की तरफ से कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं दी गई है। ऐसे में यह फोन किन Specifications और फीचर्स के साथ आएगा, इस बारे में अभी पक्के तौर पर कुछ भी कहा नहीं जा सकता। एक्सपर्ट्स का मानना है कि कंपनी आने वाले कुछ महीनों में OnePlus 7T को डिसकंटिन्यू कर सकती है। ऐसे में OnePlus 9 Lite उन यूजर्स के लिए उपलब्ध रहेगा जो OnePlus Nord और OnePlus 8T के बीच का कोई डिवाइस लेना चाहते हैं। OnePlus 9 सीरीज के साथ OnePlus 9 Lite भी लॉन्च किया जा सकता है। इस फोन को कंपनी Snapdragon 865 प्रोसेसर के साथ ऑफर कर सकती है। फोन में OnePlus 8T वाले कई फीचर मिलने की उम्मीद है। OnePlus 9 Lite में संभावित रूप से एक छोटे डिस्प्ले का उपयोग होगा। इसमें मेमोरी कम और एक रियर Camera कम होगा। हालांकि यह सब अटकलें हैं। OnePlus 9 रेंज को मार्च 2021 के मध्य में लॉन्च किया जा सकता है, इसलिए हमें आने वाले हफ्तों में OnePlus 9 Lite के बारे में और अधिक सुनने की उम्मीद करनी चाहिए।